Hi guys, welcome back to my channel. Guys, अगर आप अपने बालों की बहुत अच्छी केयर करते हैं, अपने बालों पर टाइम पर Oiling करते हैं, अच्छे वाले प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, इन सभी चीज़ों के यूज़ करने के बाद भी अगर आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ रहे हैं, तो उसका भी कोई कारण ज़रूर है। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। गाइस, हेयर फॉल होने का सबसे बड़ा कारण ये है कि हम अपने बालों पर Oiling नहीं करते हैं, अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई रखते हैं। पूरा वीक हम अपने बालों को ड्राई रखते हैं। जब हमें हेयर वॉश करना हो तब हम कुछ घंटों पहले अपने बालों पर Oiling कर लेते हैं। तो ये भी कारण है कि जिस वजह से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ते हैं। तो अपने बालों को अगर आप झड़ने से रोकना चाहते हैं, हेयर फॉल आप चाहते हैं कि कम हो, तो अपने बालों पर टाइम पर Oiling करें, Oiling अच्छी तरह से करें। तो देखिए, मैंने यहाँ पर डाबर आंवला ऑयल लिया है। सबसे पहले मैं स्कैल्प पर इस तरह से ऑयल लगा रही हूँ, पार्टीशन करके सारे बालों पर मैंने ऑयल लगाया है। इसके बाद मुझे लेंथ पर ऑयल लगाना है और आपको अपने बालों पर बहुत ज़्यादा हैवी हेयर Oiling नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से अपने बालों पर मसाज नहीं करनी है, उससे बाल टूटते हैं और बाल झड़ते हैं, बाल कमज़ोर होते हैं। इसीलिए हमें हल्के हाथों से Oiling करनी है। सबसे पहले तो आपको ऑयल सारे स्कैल्प पर इस तरह से लगा लेना है, थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगाना है ताकि पूरी स्कैल्प पर ऑयल लग जाए। फिर इसी ऑयल को आपको इस तरह से मसाज करनी है ताकि लेंथ पर भी सारा ऑयल आ जाए। एक साथ आपको बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं लेना है कि एक साथ काफ़ी ज़्यादा ऑयल लेकर बालों पर लगा लिया और काफ़ी ज़्यादा मसाज की है। ज़्यादा मसाज करने से भी हमारे बाल टूटते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके हेयर फॉल कम हो, आपके बाल हेल्दी रहें, बालों की लेंथ इंक्रीज़ हो, न्यू हेयर ग्रोथ हो, तो इसके लिए ना आपको अपने बिल्कुल नीट बालों पर Oiling करनी होगी। ये नहीं है कि पूरा वीक आपने अपने बालों को ड्राई रखा है, खुला रखा है और जब आपको हेयर वॉश करना है तो गंदे बालों पर ही आप Oiling करके फिर हेयर वॉश करें। ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। बिल्कुल नीट एंड क्लीन बालों पर अगर आप Oiling करेंगे ना तो आपके बालों की लेंथ बहुत जल्दी इंक्रीज़ होगी। तो देखिए, मैंने इस तरह से Oiling की है, बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से आपको मसाज नहीं करनी है। और मैंने सुबह ही हेयर वॉश किया है। हेयर वॉश करने के बाद जब मेरे बाल अच्छी तरह से ड्राई हो गए हैं, सूख चुके हैं, तब मैंने अपने बालों पर ऑयल लगवाया है। मेरे बालों पर बाल मेरे बिल्कुल भी गंदे नहीं हैं। मॉर्निंग में मैंने हेयर वॉश किया है। तो अगर आप बिल्कुल नीट एंड क्लीन बालों पर Oiling करेंगे ना तो आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी, न्यू हेयर ग्रोथ भी होगी और हेयर फॉल होना तो बिल्कुल ही बंद हो जाएगा। सबसे बड़ा कारण यही है हेयर फॉल होने का कि हम अपने गंदे बालों पर Oiling कर लेते हैं। तो हम सोचते हैं कि हमने तो Oiling की है बट फिर भी हेयर फॉल हो रहा है। कुछ ऐसी गलतियां हम खुद ही करते हैं जिस वजह से हमारे हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, या फिर हमारे बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं होती है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो जाती है, या फिर न्यू हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है।
इसके अलावा हैवी हेयर ऑयलिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, बिल्कुल हल्के हाथों से आपको ऑयल ले, लेना है। मैंने यहाँ पर डाबर आंवला ऑयल यूज़ किया है, आपको जो ऑयल अच्छा लगता है आप वो ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं, डाबर आंवला ऑयल यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो भी आपको ऑयल अच्छा लगता है वो ऑयल आप यूज़ कीजिए। बट आपको ऑयल टाइम पर यूज़ करना है, हफ्ते में कम से कम एक बार ऑयलिंग आपको ज़रूर करनी है। अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं रखना, रूखा सूखा नहीं रखना है और हैवी हेयर ऑयलिंग अपने बालों पर नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा मसाज नहीं करनी है। अगर आपने स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या कैरेटिन अपने बालों पर करवाई है फिर भी आप ऑयलिंग ज़रूर कीजिए। स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग, कैरेटिन करवाने के बाद सिर्फ 45 डेज़ के लिए आपको अपने बालों पर ऑयलिंग नहीं करनी है। उसके बाद आप रेगुलर अपने बालों पर ऑयलिंग कर सकते हैं। थोड़ी सी ऑयलिंग चाहे कीजिए बट ऑयलिंग को कभी भी स्किप मत कीजिए। अगर हम अपने बालों पर टाइम पर ऑयलिंग करेंगे ना तो हमें हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, उल्टा हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, बालों में शाइन बरकरार बरकरार रहेगी। तो देखिए इस तरह से अपने बालों पर आपको ऑयलिंग करनी है ताकि बिल्कुल भी बालों में टेंगल्स ना पड़ें। अगर टेंगल्स नहीं होंगे तो हेयर फॉल भी नहीं होगा। धीरे धीरे आपको अपने बालों पर ऑयलिंग करने के बाद फिर आपको अच्छी तरह से टेंगल्स को रिमूव करना है। आप चाहे तो लूज़ ब्रेड बनाकर भी सो सकते हैं। अगर आपको ब्रेड नहीं बनानी है तो आप लूज़ एक स्क्रंचीज डालकर लूज़ पॉनीटेल भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने ऑयलिंग करने के बाद ना इस तरह से ब्रेड बना ली है। ऑयलिंग करके मैं कम से कम दो या तीन दिन रखूँगी, इसके बाद मैं फिर हेयर वॉश करूँगी। वीक में एक बार मैं ऑयलिंग ज़रूर करती हूँ। होप गाइज़ आपके लिए ये वाली वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे। Thanks for watching.